मुझे अच्छे होंगे वेसे अपने लास व्लॉग में मैंने आप से कहा था कि जल्दी ही मैं आपके साथ अपने वर्जीनिया से लेकर फ्लॉरिडा ट्रिप की पूरी जर्नी शेयर करूंगी लेकिन अपने ट्रिप की कोई भी क्लिप अभी तक मैं आपके साथ शेयर नहीं कर पाई वेसे फ्लॉरिड पहले की तरह नॉर्मल हो जाए बाकि लाश रिप के जितने भी व्लोग्स बने हैं जल्दी है मैं आपके साथ शेयर करूंगी फिलाल तो आज मैं कर रही हूँ अपना किचन क्लीन वैसे आपको मेरे क्लीनिंग के व्लोग्स पसंद आते हैं इसलिए अपने घर के क्लीनिंग औ सो ये व्लोग मैंने बनाया था लास्ट फ्राइडे के दिन दोनों बच्चों के स्कुल जाने के बाद मैंने अपना किचन क्लीन करना सुरू किया सबसे पहले किचन के पैंट्री और कैबिनेट में जितने भी खाली जार रखे थे उनमें ग्रोसरी फिल की देन यहां मैं हमा साबुदाना की खिचडी बनाते हैं मुझे उसी तरह के बिना मसाले वाले खिचडी खाना काफी पसंद है बस साबुदाना का हर एक दाना एक दूसरे सा अलग होना चाहिए बिल्कुल खिला हुआ तो अगर आपको इसकी रेसेपी चाहिए होगी तो इस वीडियो के एंड म मैंने आपके साबुदाना के खिचडी की रेसेपी शेयर की है आप जरूर देखना और चाय पीकर एक बार फिर में लग गई हो अपने क्लीनिंग के कामों में सो जो मेरी वीकली किचिन क्लीनिंग की रूटीन होती है उसमें मेरा सबसे पहला टास्क होता है इस रैक को क्लीन करना वरना यह अगर वीकली क्लीन ना हो तो एक्स्ट्रा मॉइस्टर की वज़ा से रैक के बॉटम पर मोल्ड जमा होने लगता है और इस बार तो लास्ट इन हपतों से इसकी क्लीनिंग में कर ही नहीं पाई इविन लाश्ट पर जाने से पहले मैंने जो भी बरतंद होकर इ इसे ही रैक पर रह गये थे जिसकी वज़ा से रैक के बॉटम पर काफी गंदगी जमा हो गई थी इसलिए फिलाल ब्रस की हल्प से मैं कर रही हूं इस रैक की डीप क्लीनिंग अपने कीचन और लिविंग रूम को और्गनाइज करने के लिए कुछ दिनों पहले ही मुझे टीमू के ओनलाइन साइट से कुछ आईटम रेसीव हुए थे जिने यूज़ करने के बाद उनका ओनेश रिविव आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं वेसे टीमू से जो भी आईटम मुझे मिले है वो सारे ही मैंने खुछ सिलेक्ट किये है इवन जब आप भी उन्हें देखोगे तो आपको भी अंदाजा लग जाएगा कि ये सारे प्रड़क्ट आपके कितने काम आएंगे तो टीमू से मैंने आराउंड 10-12 आईटम समंगवाए थे जिनमें से कई चीजों को यूज करने के बाद ही उनका रिविव मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ तो सबसे पहला आईटम जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो है ये नियू स्टैल का फोर कफ फ्राइड एग पैन जो की मेडिकल स्टोन से बना हुआ है और नौन स्टिक पैन है क्योंकि हम एग नहीं खाते इसलिए ये पैन मैंने पैनकेक बनाने के लिए लिया है आपको ये पैन सेपरेट हैंडल और स्क्रू के साथ मिलेगा लेकिन सिंगल स्टैप के साथ पैन हैंडल से आसानी से लग जाता है सो टीमो से मैंने जितने भी उटेंशिल्स मंगवाए थे उन्हें मैंने यूज करने से पहले अच्छी तरह धो लिया आपके लिए पैनकेक्स बना दू हाँ बोलो वेसे मेरे दोनों ही बच्चों को पैनकेक खाना अच्छा लगता है और जब भी मैं उनके लिए पैनकेक बनाओ उसका बैटर तयार करने दोनों ही किचन में मेरे साथ लग जाते हैं उनका बस चले तो कुकिंग भी वही कर ले आयांस तो वेसे घर के थोड़े बहुत काम करने लगा है लेकिन कुकिंग वगेरा में अभी में उन्हें हाथ लगाने नहीं देती वेसे cooking में तो दोनों का ही interest है लेकिन फिलाल तो नहीं बच्ची थोड़े और बड़े हो जाए तब उन्हें में cook करना सिखाऊंगी तो इस pan को मैंने पहली बार pancake बनाने के लिए use किया है और आप देख सकते हो कि कितनी आसानी से एक ही बार में 4 pancake बन का त्यार हो गए और में ही मिल जाएगा तो एक बात जरूर चेक कर लेना अगला आइटम जो मैंने टीमू से ओर्डर किया है वो है wooden paper और salt grinder जो कि इनके site पर आपको दो size में मिलेंगे small और large मैंने अपने लिए small size order किया था जो कि मुझे $3.98 में मिला वैसे इनका large size भी आपको इनके site पर reasonable price में मिल जाएगा next मैंने उनके site से एक serving spoon मंगवाया और अब सोच रही हूं कि सिर्फ एक की order किया मुझे और ले लेना था क्योंकि जिस तरह की quality मुझे अपने spoon के लिए चाहिए बिलकुल ये वैसा ही है spoon के corners काफी ठीक है प्लस ये single metal से बना हुआ है size भी सही है और price भी reasonable आपको ये serving spoon $1.29 में मिल जाएगा तो ऐसे और भी serving spoon इनके site से में अपने लिए जरूर लूँगी इनके अलावा टीमू से मैंने दो boards मंगवाए vegetable and fruits वगेरा चॉप करने के लिए एक श्टिल का है और एक उडन परसनली मुझे उडन वाला ज्यादा पसंद आया क्योंकि श्टिल की मुझे इतनी habit नहीं है पहले कभी यूज नहीं किया लेकिन श्टिल वाले काफ़ी durable होते हैं जल्दी खराब नहीं होंगे तो अगर वीडियो में दिखाए गए items आपको पसंद आ रहे हैं तो इन्हें आप teamo.com से ले सकते हो फिलाल आपको आपके purchase पर 30-40% का discount इनके site पर मिल जाएगा साथ ही मैंने teamo से एक garbage can मंगवाया है इसे आप अपने kitchen या bathroom के cabinet door पर hang कर सकते हो और यह आसानी से fold भी हो जाते हैं तो जब भी आपका काम हो जाया आप इसे fold करके कहीं भी रख दे अगर आप अपने या बच्चों के लिए अच्छे quality वाले इस टील के lunch box लेना चाहते हो तो एक बार teamo.com पर lunch box जरूर देखे इनके पास आपको lunch box से लेकर lunch bags की काफी variety मिल जाएगी मैंने भी इनके site से अपने और बच्चों के लिए दो lunch box और bag मंगवाया है तो ये है पहला lunch box जो मैंने order किया है teamo से ये इस टील का multi layer वाला box है जिसके lead के उपर आपको एक spoon holder और एक spoon मिलेगा जो की foldable है वैसे जो box मैंने order किया है वो है 3 layer वाला लेकिन इनके site पर आपको इस तरह के same 2 layer और 4 layer वाले box भी मिल जाएंगे तो अगला lunch box जो मैंने teamo से order किया है वो है electric lunch box जिसकी capacity 1.8 liter की है वैसे इस lunch box में आपको bag नहीं मिलता bag के लिए आपको थोड़ा extra pay करना होगा लेकिन ये lunch box मुझे bag के साथ लेना वर्थ लगा इसलिए box मैंने bag के साथ लिया है बाकि lunch box के साथ आपको इसका manual और एक steel का spoon और fork मिलेगा इसके अलावा दो code मिलेगे जिसके help से इस lunch box में रखावा food आप अपने घर में, office या कार में कहीं भी गर्म कर सकते हो अगर आप दो अलग तरह के food इस box में रखना चाहते हो तो उसके लिए आपको एक extra compartment भी इस lunch box के साथ दिया गया है तो अगर आप अपने लिए अच्छे quality के lunch box लेना चाहते हो तो timo.com पर जरूर जाएए वहाँ आपको lunch box के काफे सारे options मिल जाएंगे lunch box के अलावा timo.com पर आपको इस तरह के waterproof thermal bags भी मिल जाएंगे इनके site पर कई सारे cartoon character वाले thermal bags available है वो भी सिफ $3.69 में और thermal bag होने की वज़ा से काफे समय तक इसमें रखावा food गर्म ही रहेगा प्लस ये bag waterproof होने की वज़ा से इने clean करना भी काफे आसान है bag का measurement मैंने screen पर add कर दिया है ताकि इस bag के size का अंदाजा आपको लग जाए और अगला जो item मैंने टीमों से order किया है वो है freeze organizer जो की clear होने के साथ stackable है इसमें आपको 7 storage bins मिलेंगे वो भी lead के साथ तो इसमें मुझे एक बड़े size का storage bin मिला है प्लस 2 bins एक जे से है वैसे इनकी भी length अच्छी है साथी 4 छोटे size के bins मिले है जिनमें आप ginger garlic मिर्च वगेरा रख सकते हो या fruits वगेरा organize कर सकते हो तो इनके help से मैंने अपना freeze already organize कर लिया है चलिए आपको जल्दी से freeze का टूर दे दू सो आपके जो भी राया सलाह होगी मेरे cleaning और चीजों को organize करने के बारे में मुझे comment कर जरूर बताना last item जो मैंने टीमों से order किया है वो है ये wooden art supply organizer जिसमें आप अपने या बच्चों के pen pencil crayons और markers वगेरा organize कर सकते हो तो ये item मुझे काफे सारे parts में मिला इसे manually assemble करना था तो ये जब मुझे मिला इसके parts को देखकर मुझे लगा कि ये organizer इतना study नहीं होगा क्योंकि इसके parts मुझे थोड़े से thin लगे लेकिन एक बार जब आप इसे assemble कर लेते हो तो organizer काफे study बनका त्यार होता है manual काफे आसान था इसका इसलिए organizer जल्दी बनका त्यार हो गया तो इस art supply holder को आप अपने घर में, school में या office में रखकर organize कर सकते हो या आपको timu.com पर काफी reasonable price में मिल जाएंगे so finally मेरा art supply holder बनके ready है चलिए इसे साथ में organize करते ही जो परसे सपने बूंद बूंद नेनों को मूंद मूंद कैसे मैं चलू देखना सकू अंजाने रासते अपने फ्रीज का टूर देने से पहले मैंने फ्रीज को अच्छे से ख्लीन और और और्गनाइस कर लिया था अब बारी है पैंट्री की पैंट्री के साथ बस मैं आज किचन के ड्रॉर्स क्लीन करूगी बाकी cabinets वगेरा फिलहाल तो सही है तो वो कभी और clean होंगे वैसे इस मेहने अगर आप किसी को birthday वीश करना चाहते हो तो मुझे उनका नाम नीचे comment box में देना अगले लोग में मैं उन्हें वीश कर दूँगी happy birthday सुहानी उपाद्याए आपको आपके जन्म दिन की बहुत सारी सुपकामना है वेसे ये मेरा भी birth मन थे मैं अपरिल बॉन हूँ शायद मैंने पहले कभी आपके साथ share नहीं किया होगा लेकिन मेरे mommy पापा की fourth wedding anniversary के दिन ही मेरा birth हुआ था same उसी दिन लेकिन उनके wedding के चार साल बाद तो पहले जब भी मेरी mom इस बारे में मुझे बताते थे मुझे यकीन ही नहीं होता था कि उनकी anniversary और मेरा birthday सेम दिन पर कैसे हो सकता है मुझे हमेशा यही लगता था कि बस मुझे खुस करने के लिए बोलते होंगे बर देन एक दि कि मेरा special दिन मेरे parents के special दिन के साथ होता है even मेरे दोनों बच्चों की भी birth date सेम है आयांस का birth 12 अगस्त को हुआ था और समयन का 12 नवेंबर वेसे आपके life पे भी कुछ खास दिन होगे जिनको लेकर आपके पास कई किस्से होंगे हो सके तो comment के जरिए मेरे साथ भी शेयर करन at first sight I felt the energy of sunrise I saw the life inside so shy tonight you and I we're beautiful like diamonds in the sky I do I so alive तो जिस तरह में साबुदाना की खिचडी बनाती हूँ चलिए उसकी रैसेपी में आपके साथ शेयर कर देती हूँ तो खिचडी बनाने के लिए यहां मैंने आराउंड एक और आधा कप साबुदाना लिया है तो खिचड़ी बनाने से पहले साबुदाना को छेसे आठ घंटे पहले अच्छी तरह धोकर भिगा लेना चाहिए मैं इसके खिचड़ी जाधातर मौनिंग में ही बनाती हूँ में आप देखोगे कि साबुदाना के अंदर जो भी पानी था वो पूरी तरह सुख गया है अभी अगर आप साबुदाना को अपने उंगलियों के बीच प्रेस करोगे तो साबुदाना अच्छी तरह सौफ्ट हो गए होंगे यानि कि साबुदाना खिचडी बनाने के लिए बिल्कुल रेडी है अब खिचडी बनाने के लिए हमें आराउंड एक चमच गर्म तेल में जीरा का तड़का लगाना है जैसे ही जीरा लाल हो जाए तड़के में 10-12 करी पत्ता और 2-3 हरी मिर्च कट करके डाल दे हरी मिर्च के भुन जाने पर हमें तड़के में एक पारी काकार में कटे होंगे उतनी जल्दी पकत तयार होंगे अब आलू को तड़के में अच्छी तरह मिला कर तड़के में आराउंड दो छोटा चमच पानी डाले देन आलू को स्लोटू मीडियम आच पर हमें ढखकर पकाना है वैसे आलू पकाते समय थोड़ा सा पानी ड यहां मेंने दो चमच पाने आलू में डाल कर आलू को ढखकर दो से तीन मिनट के लिए फिर से पकने के लिए रख दिया और जब आपको लगे कि आलू अच्छी तरह पक गए है आलू में भीगा हुआ साबू दाना एड़कर ले लेकिन साबू दाना एड़करने से पहले हल दिन हलके हातों से साबुदाना को आलू के साथ मिलाते विए हम खिचडी को पकाएंगे अब बस साबुदाना को थोड़ा सा चला कर दो मिनट के लिए धक कर पकने दे वेसे साबुदाना को हमें ज्यादा नहीं पकाना होता ओवर नाइट भीगानी की वज़ा से उनके दाने अल्रेडी काफी नरम है तो बस थोड़ा सा साबुदाना के दानों का कलर चेंज हो जाए बस हमें उतना ही पकाना है वेसे ओवर कूक करने से साबुदाना आपस में चिपकने लगते है तो बस यहां मैंने दो मिनट के लिए ही दो बार साबुदाना को ढखकर पकाया है इसे आपके खिचडी के दाने और भी एक दूसरे से अलग हो जाएंगे बस अब मुंफली के दानों को अच्छे तरह खिचडी में मिला ले और लीजिए आपके साबुदाना के खिचडी बनका त्यार हो गई गर्मा गर्म चाय के साथ खिचडी को एंजॉय करे और आपसे अब मैं मिलूगी अगले व्लॉग में तब तक अपना ख्याल रखना और अगर आपको ये व्लॉग पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो इस व्लॉग को पूरा देखने और इंजॉय करने के लिए आपका दिल से थैंक कि अ